हेलो दोस्तों ओमनी सिंड चैनल में आपका स्वागत है और आज आप जो है बिहार इतिहास सार संग रहा के जो दूसरे पार्ट को देख रहे हैं तो सव प्रश्ण इसके पहले मैंने एक वीडियो में डाला था अब यह दूसरा पार्ट है जिसमें सव प्रश्णों को मैंने लिया है और इसा जल्दी से जल्दी और बहुत कम समय पूरा करने का कुशिश करूँ है ताकि आपके समय बहुत कीमती है तो दोस्तों प्लीज सब्सक्राइब करें अगर अपने सब्सक्राइब कर रखा तो नोटिफिकेशन को और रखे ताकि इसके तीसरे वीडियो को आपके पास जो है सबसे पहले जनकारी मिले इसके नोटिफिकेशन मिले आपको और अगर वीडियो आपको अंत में अच्छा लगता है तो आप इससे सेर करना नहीं बोले कम से कम तीन अपने दोस्त को अपने जो जो भी पढ़ने वाले हैं या जो भी जनकार है उनको जरू करते हैं जोस्तों देखिए जैसा कि पहला प्रश्ण आपने देख अब देख रहे हैं कि असोक के सिलालेख असोक के जो सिलालेख है को पढ़ने में सबसे पहले किसी सफलता मिली है तो जेम्स प्रिंसप को मिली है सफलता यह 1837 में इन्होंने असोक के सिलालेख को सबसे पह यह है लौरिया अरे राज लौरिया नंदनगर और राम पूरवा तीन नमबर में पावा पूरी किस धर्म से संबंधित है तो उत्तर है जैन धर्म किस चीनी यात्री के वर्ननों के अधार पर कंशन्डर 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 कि नहीं थे तो 57 27 पूर्व के पहले कि यह नहीं थे कि जो है प्राचीन सि्क्री तो किThank you spirit नमर में गुट्ट स्वन यानि गुट्थ जो है स्वन एवाँ रजत सिक्कह कि सास्टों कि सिक्कों पर अधारी थे गुट्ब्थ काल के और जो सिक्कह जो क्या सिक्कों के अधार पर तो यह रूमन और कुषान जो थे उनके दरजारी किये गए जो सिक्के थे उसके अधार पर लिए लिए लेकिन गुप्त काल में जो है बहुत जो सुनिक सुधा थी बहुत यह उसमें सैद बढ़ गई थी तो खर अब नेक्स्ट है खर यह प्रस बहुत बढ़ी थी स्वर्ण और रजय सिक्के की कुप्त काल में और काफी संख्या में इनके सिक्के जारी किये गए अब है आठ नमर में हैं बर्दमान बर्दमान को यानि कि भगवान बर्दमान को महाबीर और जिन कहा गया है इसका क्यार्थ है तो सुख दुख पर विज के संभारा थी ऐखारा के करते दनेंबर में जैब प्रकास नरायन का जन अस्थाली का नाम क्या है फूसी अप अजैताब डिया रहा है ग्यारा है इस अम्रबाली गौतंबुष के कौल में किस नगर की राज नर्थकी थी यानि कि समकालिन थी तो यह वैसाली की थी बारा नंबर में मैला आचल के प्रसिद्द लेखा कौन थे तो यह फनिस्वर नाथ रेनू थे फिर दिखिया तेरवा नंबर में मरांग गोम के के नाम से कौन चर्चित हुए तो बिरसा मुंडा चर्चित हुए चौदा नंबर में देसेर का था नाम करांतिकारी पुस्तक के लेखा कौन था तो सखा राम गनेश देवसकर थे और इस पंदर नंबर में सेर सासूरी के पित पाबा पूरी किसकी राजधानी थी तो मल साजकों की राजधानी थी 17 नमबर में मेगस्थिनीच पाटली पुत्र कव आया था तो 315 इसी में मेगस्थिनीच पाटली पुत्र आया था 18 नमपर में साह moist जहां की काल में बिहार का सुवादार कौन था तो यूस्त्वर अगवर के काल में किस मुगल सेणानायक ने बिहार प्राधिकार कर मुगल सत्ताय स्द्वर्वित की थी तो मैंसिंह ने किया था तो मान सिंग का जो है रोताजगर में किला भी है और इंपोर्टेंट है यह उन्होंने किला बनाया था यहां की सुविदारी भी उनके हाथ में थी काफी समय तक फिर बीस नमबर में इवराहम लोदी के काल में बिहार का सुविदार कौन था जिसने सुल्तान के बिरुद्ध बिद्रो किया था तो यह दरिया खानुहानी थे जिन्होंने बिद्रो कर दिया था नंबर में है सुमातरा के राज राज वलपुत्र देवर ने देवपाल की अनुमती से कहां करेकर दूख्शत्रवाथ कर दिआ आज पास कर वाया होगा। 20 नमरермें बिहार से गुजरने वाला राष्टि राजमार्द03 कि रहाए था तो चुटिक कोश्चन में थावासा बदलाव है जोस्तों इसको गैन फ्रेंक रोड के नाम से जाना जाता है और इसका निर्मान जो सेर साशुरी ने करवाया था थे तेस्ट नमबर में कुम्रहार पार्क कहां इस्तित है तो यह पटना में स्थित है कुम्रहार और नाम से जो है कि कि पिधानसवा कुब्राहर विधानसवाचेति भी इसके नाम से अब चब्स नमबर में कुफ्त काल में दान विवाग का परधान क्या कहलाता था तो अग्रहारिक कहलाता था पचीसमा है पावापूरी का समद्ध किस धर्म से है तो भगवान महावीर से है एक्चुली जयन धर्म से है 26 नमबर में बिहार में बिहार संपissa Damstad पहुझे अच्छ नगर का संबाना जाता है तो मुसल्मानों का क्योंकि प्रसंत पीर मकदूम सा सर्फ उद्दीन का जो है मक वह अस्थल है इसलिए 27 नमर में मजुसास चित्र शैली किस छेत्र में लोग प्रिय था तो यह अंग छेत्र में लोग प्रिय था 28 नमर मौर काल में बजार पर नेंटर्ण करने बाला क्या का लाता था तो पना ध्यक्ष का स्थागी कि बागा यह संचारा किसे कहा जाता था तो शेलिक अस्थान से दूसरे हैं पर घुमते रते तो उनको कोव्ट्र प्रें Voice संचार कहते थे टीक है एक सथाई बीरते थे Himopad igone मौर कालीन मौर कालीन प्रांत जो है अवंती तो वंती किराजधानी कहां थी तो जैनी थी अवंती किराजधानी 32 गुप्त काल में महासंधी बिग्रहिक किस विभाग का परधान था तो बिदेश बिदेश नीती विभाग का जो परधान था महासंधी महासंधी बिग्रहिक ठ भीर यांता दोरेंगत कैला क्रुछा जाता है तुम आ पहल ए नाम को सेवक रामदा नाम प्रसद्हार कॉछाली का प्रवाव रहा है तो एक्स90 नमे नाहरें विपुष्ट को को फेलेदर्थ कि भाता था त्यव नमबर में ढ क्रम सिलय भॉढ़ धर्म के किस साख requirements था तो तो ब्रज्यान का पेट JOHN आ यह पांम है तंव में हैं और मसा नाली रखार है और भागल्पुर कर शेतर की हमें अन्हें को प्रोटर्भ में प्राचीन में तक्षिसीला के बाद इसका नाम आता है अगर आपने कहीं पढ़ा है तो 49 नंबर में है बाधसा अफगान बाधसा सेर सासूरी का मकवरा बिहार के किस नगर में है तो सासा रामे है इसको सहसरां भी करते हैं मैं चलिस नंबर में सताद बिसमिल्लाख खान का जन्म कहा हुआ था तो दुमराओं में हुआ था यह और यह भक्सर का च्ट्रह दुमराओं कि शानाी हे बहुत अच्छा था इसके लिए ने पता चले गांए छो फिस्व widisika windows 2-2 और दिया कब हुआ है तो 1923 में हुआ है सुराज दल का गठन कि अब चोवालीस तंबर में करनाटक में जैन धर्म के प्रसार के अभिलेक अभिलेक प्रमान कब के मिलें तो इसा के तीसरी सरतावदी के मिलें तो करनाटक में इसलिए दोस्तों क्योंकि जो है चंदरगुप्त मौर है उन्होंने वहां चले गया थे जब यहां बंग मागद में यानिकी पाटली पूतर में दुर्वीच पड़ा था तो वहां चले गया थे सरवन बिल गोला में वहां उन्होंने अपना अन्य जल पानी छ छाट्रों के नाम थे तो यह नाम जो है बहुत देखिए जो चात्र है साथ उसको आज कल मुझे सब्तमूर्ति कहते हैं यानि साथ मूर्ति बना दिया गया उनके अस्थाल पर तो यह जो है लोग है उमा कांथ परसाथ परसाथ सिंग्घ रामानान सिंग सब छाठ ते सथीस प्रसाज जगपती कुमार ठीक है उसके बाद जगपती कुमार के बाद है देवी परसाज चौधरी राजेंद्र सिंग और राव गोविंद तो राम गोविंद है यह प्रमुक है इसलिए मैं प्रशन को मैंने लिया है क्योंकि हो सकता है कभी आप से पूछ दिया जाए कि इन प्रशाशन के दक्षिता करने बाला यानि कि परधान कौन हुआ करता था या क्या क्या लगाता था तो ग्रामिक कलाता था या ग्रामिनी इनकी पुद्री का नाम था है लगे फेलन फेलन बहुत है आज कर आज कि एक यह नाम की है भी फिनित्री है वाली वुद्री में देखी कि कितना पुरान नाम है उसके बाद दोस्तों के बाद यह देखिए अरता उन्चास नमर में है मैं चैंद्रकुप्तिम ने सैलिकस को कंद्धी के संदि के यह 500 हाथी दिये यहThis k Zen Hydre और पचास नमबर में मौका कर नेवा कर comunque तिरथ टैंचारा पर करते ते यह 2 ऐसे दूस्त प्रहादिकारी लोगों होते थे ठीट नियुकिवका गे तों पावन नमर में मौरकाल में वेश्यावों कि अध्यक्च क्या खाला थे तो गणिका ओभत एक मझेज को पावन नमर में मौरकाल में राज्जी के अर्थ विभाग का अध्यक्चिक आगा लगाघाया था तो चन्नी धाता अगीर्ण सभर्ण जिरी थी दक्षिना प्त प्रांत की राधानी कहां थी तो शवर्ण गिली थी और नम्हें बुद्ध के उबदेशों कर संकलन किसमें तो उब्देश जो दिये थे बुद्ध ने वे विन्हें स्धान के सिधान के सिधान का कौन सा पांचवा सिधान जोड़ दिया था जोड़ा ब्रह्म चर्रेका था चपन में तंजोर के राज राज़सкогоर मंदिर को किस बनस के राजा ने बनवाया था चूल बंस के राजा ने बनवाया था और यह जो है सोक शीमा के अंदर आते थे ठीक है उसके चौट संतावन नमर में चौथी बहुत महाशभा जो है महात्या संगीती किसके सनक्षन में हुई कणिस्क कि सनक्षन में हुई कुणल वह हुए किछ आते हैं तो मार्ग कर्भ यानि मार्ग कर्भ शुलने वाल अधिकारी को क्या कहते थे तो सुलका ध्यक्ष कहते थे उसके बाद 69 नमर में अजाज सत्रु का अशार्षन अजाज सत्रु का जो है शार्षन काल कितना था तो चार सो एक आनवे से 499 इस्वी पूर्ष कहाट रहा थे इक ली को यह बहुंत सारे लोगों को यह ब्रह्म हो जाए कर उल्टा दिया वाए 469 इस पूर्ष में है यह सही है चार से कानवे से 469 इसी पूर्ष का इस बाद या नमर में अकबर सरप्रथम बिहार का आया था तो 15 जून 1564 को आया था अकबर बिहार में उसने अपना कदम रखा था उसके बासट नमर में अकबर जिस कारे को अपने जीवन में जीवन काल में पूरुन नहीं कर सका परनतु उसे जहांगीर ने पूरा किया वाक कौन सा कार रहा था तो मेवार की अधिनता को स्विकार करान two 266 भी को हुआ है यह माराज की समाधी memang में बनी है ने बनी है थो अ कि छंगली भूमी के लिह कुप्त काल में कौन सा सब्द जो है प्रचले था यानी योग में लायााता था तो यह अप्रहत अप्रहत को जंगली भूमी कहा जाता था जश् deben 6.75 जली्व प्रेएंस ब्री Hm ये प्रूल मी परीयुकते है ब्रीही सब्दकार्त क्या है तो चावल होता है उसके जूनपूर औरुबन पूर नगर की अस्थापना किष्ण ने की थी जफिरोस दुगलक ने की थी 69 है कलें का युद्ध कब हुआ है तो 261 इसी पूर में हुआ कलें का युद्ध सहत्तर नबर में आसो के काल में आयोजीत त्रितिय बाँ संगीती का धक्षिता किष्ण टिशंने किया था तो मोगली पुत्र टिशं England किया था थनी बुद्ध चरीत और सुत्र लंकार की जाएव भत दन्मर diferentes er आतरी इस सिंग नालंदा बिहार कब आया थे नाला बिहार के नालंदा में कब आया था छोसो सतर इसी में यह आये थे उसके बाद है अनीके सिर्षा का देहबशान कवा था तो बाईस में पंद्रह सो पैफालिस को सिर्षा जो है उसका द्रह वर्षान आए ठीक है उसके मिश्ट्वी इती यह 22 मैं पंद्रह सो पैतालिस यानि से टेह वरसान 22 मैं 1545 को वह था जो इन देंग गया प्रवचन क्या का लाता है तो लाता ठिक है उसके वाद ने च्छेतर महात्मा पूध को महां परिनिर्मान कष्ड हुआ तो कोशी नारा कोशी नारा कोशी झागा उसी सब्सक्रा कुंसूनारा या कोई परते दिवरिया जिला है उत्तरप्रतिस का कवा है तो इसके बाद हए 78 है असोक के कौन से 2 अभी लेक खरो्ष टी लिपी में है मांसहरा ऑस सहरा और सहवाज-गडी जो हमयोथ खरो गभी नि फ्रती लिं साने थो असके बाद 79 है असोक पासोक के मानस आए मांसहरा और सहहस गड़ी सीज यालेक कहां से मिले तो यह दिसतो हजारा और पेशावर से मिले ये दोनों जो दोनों सिलालेक हैं cinars Hai Pakistan का ये ये हड़ार पेशावर 80 नबर में कौन सरब दुबन कनिशक का समकालीन था муж 6 यह ध्रबर सम्काली तद्ट नोबर में भाद सम्काली reg I can compare लुए इसे और स्पाँ के बरधन वंता का संसापँ प्रभाकर बरधन면 नेसु टने में गुपत यूग के सह써 तकार कौन थे तो काली दास विसाखा दत्त वेगर जो थे और भी थे इसके साहित्तिकार थे गुपति यूग के 83 है चंदरगुपति दूति के सासन काल के सासन काल में कौन सा विदिसी आतरी भारत प्रहवन के लिए था तो फायान आया था 84 है भारत में खरोष्टी लिपी भारत में खरोष्टी लिपी को किसने स्थापित किया तो अरब के लोगों ने इसे स्थापित किया था खरिष्टी लिपी को उसके बाद है 85 जो है रहट और घटी यंद्र का प्रयोग कहां किया जाता है तो रहट और घटी यंद्र का प्रयोग जो है गुप्त योग में सिचाई के लिए किया था 86 है कॉटलले के 87 में तीर्थ सब्ध का प्रयोग इसके लिए हुआ है तो बाटली पुत्र के पधा अधिकारियों के लिए तीर्थ सब्ध का प्रयोग हुआ है 87 है महर K tale में सिता सब्ध की सब्ध में प्रयोगत होता है तो سरकाली जमीन की देखरे करने इसको सीथाज करते ते और देख्च में सरकारी जमीन से जुरा हुआ है फिर 78 गंगा और सूण के संगम बरपटना में किसने किला बनवाया था तो उद्दयन ने बनवाया था उद्यन जिसको दयभद्र भी कहते हैं उसके वाद यह दूस्तों 89 है सेना में हाथियों का सबसे पहले किस नरेश ने किस सासक ने इस्तमाल किया था तो यह मगद मगद के सासकों ने इस्तमाल किया है मगद के सासकों ने इसको मुगत के सासको ने इस्तमाल किया। नभी हैं राजा के मंदीर का धन जब्त कर लेना चाहिए। किस ने कहा था तो कौटिल लेने कहा था। सक्समबत कब परारभ हुआ तो Month । 78 इससे परारभ हुआ सक्समबत। इसके तो दोस्तों 92 नंबर में है असोक का कौन साहेलेख बहुत धर्म के धर्म नियमों को प्रकर करता है तो भावरु सिला लेक जो है बहुत धर्म के धर्म नियम को प्रकर करता है भावरु सिला लेक उसके बाद है 93 है बहुत साहित मुख रूप से किस भासा में लिखा गया है तो पाली भासा में बहुत साहित लिखा गया है 24 एकर विल कहां के तो कलिंग के साथ आसकते है जो कि कैलिंग जो है उडिसा में बरतमान में करें की नथानि उससे अमें तौसली हुआ करती थी जो कि सोक के मतलब यह सबके समय तो तोसली थी और यह समराज के निम्न है तो हर्सवर्धन ने नागानंद रतनावली और प्रिय दर्सी का नामक रचनाय रची हैं तो इन से सब मंदिश प्रश्ण आप से पूछे जा सकते हैं उसके बाद है जिनके नाम क्या है तो रतन सागर पुस्तकाले रतन धधी पुस्तकाले रतन रजक पुस्तकाले तीन नाम के जिन में तीनों में रतन रतन जुड़ा हुआ एक मसागर याद करेंगे इसको 98 में प्रशाशन के छेतर में शेरसाख को अकबर बुर्वा गाँमी मान जाता है क्यूंगि उसकी प्रसाज कि नीतियों को अकबर ने अपना लिया था ठीक है प्रसाज के नीतियों को अकबर ने थो जो है ओं निन्दा का घ्यान होता है तो सहवाजगठी सिला लेक इसा ज् науч ने कहा है अपने सिलालेक के मात्यम से सवाजगठी सिलालेक है सोब नमबर का प्रश्न है चते सताब दीस्वी के है सोला महाजनपदों की चर्चा कहां से मिलता है तो दोस्तों निकाय है दूसरा भगवती सुत्र है भगवती सुट्र डोनों से सुला महाजन-पदो को मैं स्वामिल करूंगा इतिहास से ही तो आप जरूर मेरे जो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे नोटिफिक्रेशन को और रखेंगे इसे तीन लोगों को कम से कम जरूर सेयर करेंगे तो दोस्तों इस वीडियो में ही तक धन्यवाद